हेलो दोस्तों, मैं हूँ निर्मला और मेरे चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही चटपटी और जायकेदार टमाटर की चटनी, जिसे बनाना भी बहुत आसान है और इस चटनी की खास बात यह है कि इसे महीने भर तक स्टोर भी किया जा सकता है। अक्सर हम घर पर अचार रखते हैं क्योंकि वो लंबे समय तक चलता है और खाने में भी सबको अच्छा लगता है, लेकिन अचार बनाने में थोड़ा समय भी लगता है और काफ़ी सारे मसाले भी चाहिए होते हैं। लेकिन इस चटनी में ना ही ज़्यादा मसालों की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही इसे बनाने में समय ज़्यादा लगता है। तो चलिए दोस्तों, टमाटर की ये चटकारेदार चटनी बनाना शुरू करते हैं। टमाटर की चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक किलो टमाटर लिए हैं और जब भी आप टमाटर लाएं चटनी बनाने के लिए तो देखें कि वो एकदम फ्रेश हों और इस तरह से जब हम प्रेस करें तो वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं होनी चाहिए, अच्छे पके हुए लाल लाल टमाटर होने चाहिए। तो अब सबसे पहले हमें टमाटरों को बॉईल करना है, तो इसके लिए एक पैन के अंदर मैंने पानी चढ़ा दिया है और अब ये टमाटर इस पानी के अंदर डाल लेते हैं। टमाटर को इस तरह बॉईल कर लेने से इनके ऊपर का जो छिलका है वो हट जाएगा। यहाँ पर मैं बॉईल कर रही हूँ टमाटर को। आप चाहें तो टमाटर को रोस्ट करके भी ये चटनी बना सकते हैं, तो उसका फ्लेवर थोड़ा अलग आएगा। अब टमाटर के साथ ही हम इस पानी में डालने वाले हैं कुछ साबुत लाल मिर्च। तो यहाँ पर आप चाहें तो लाल मिर्च को पहले ही पानी में भिगो के रख सकते हैं या टमाटरों के साथ ही इन्हें थोड़ी देर उबाल लेंगे तो ये सॉफ्ट हो जाएंगे। मैंने यहाँ पर 10 से 12 साबुत लाल मिर्च ली हैं। आपको ज़्यादा तीखा पसंद हो तो उसी के अकॉर्डिंग साबुत लाल मिर्च का इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहें तो आप लाल मिर्च पाउडर भी आगे डाल सकते हैं यदि साबुत लाल मिर्च अवेलेबल नहीं हो। लेकिन यदि साबुत लाल मिर्च आप इस तरह से डालेंगे ना तो चटनी देखने में भी बहुत अच्छी लगेगी और खाने में भी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो देखिए कुछ ही देर में टमाटर अच्छे सॉफ्ट हो गए हैं और छिलका उतरने लगा है। तो इन टमाटर को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और थोड़ा ठंडा कर लेते हैं। जब ये ठंडे हो जाएं तब इनमें जो साबुत लाल मिर्च है उनको तो हम ग्राइंडर जार में ही ग्राइंड कर लेंगे और इन्हें बहुत बारीक ग्राइंड हम नहीं करेंगे, यानी इनका पेस्ट नहीं बनाना है, इन्हें थोड़ा सा मोटा-मोटा ही ग्राइंड करेंगे ताकि ये एकदम रेड चिली फ्लेक्स की तरह चटनी में आएंगे तो देखने में बहुत ही अच्छे लगेंगी। तो ये देखिए इस तरह से हमने ये लाल मिर्च है उनको क्रश कर लिया है। अब इन लाल मिर्च को तो हम साइड में रख देते हैं और जो टमाटर हमने लिए हैं तो इनका जो ऊपर का ये हिस्सा होता है इसे आप चाहें तो चाकू से हटा सकते हैं, तो ये इस तरह से भी हट जाएगा। या फिर क्या करते हैं कि पहले इनका छिलका उतार कर हम इन्हें मैश कर लेते हैं। तो मैश करेंगे तो ये जो कॉर्नर होते हैं वो अपने आप ही इजीली अलग हो जाएंगे।
अब टमाटर क्योंकि काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं तो यदि हम ग्राइंडर जार में इन्हें डालकर ग्राइंड करते हैं तो इसका एकदम फाइन पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। यानी हमारी चटनी चटनी की तरह नहीं लगेगी, बल्कि ग्रेवी जैसी लगेगी। और हमें एकदम चटनी जैसा इसका लुक चाहिए और साथ ही टेस्ट भी अच्छा आना चाहिए। इसलिए एक मैशर से ही नहीं मैश कर लेंगे तो इससे क्या होगा कि इसका जो ऊपर का ब्लैक हिस्सा होता है वो भी इजीली सेपरेट हो जाएगा। और साथ ही इस तरह से टमाटर के मोटे मोटे चंक्स हो जाते हैं जो खाने में अच्छे लगते हैं। तो टमाटरों का जो काला वाला हिस्सा था, ऊपर का हिस्सा, क्योंकि वो थोड़ा हार्ड होता है, इसलिए हमने इसे सेपरेट कर दिया है। अब इन टमाटरों के पेस्ट को हम एक कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और टमाटरों के साथ ही जो लाल मिर्च हमने ग्राइंड करके रखी थी, उसे भी ऐड कर लेते हैं। तो ये भी टमाटरों के साथ और पक जाएगी तो बहुत ही अच्छा टेस्ट और कलर देगी। अब क्योंकि ये चटनी हम लंबे समय तक स्टोर करने वाले हैं तो टमाटरों का जितना भी ये पानी है, उसे हमें अच्छे से सुखा लेना है। क्योंकि यदि नहीं सुखाएँगे तो टमाटर की चटनी को हम लंबे समय तक स्टोर भी नहीं कर पाएँगे और टेस्ट भी अच्छा नहीं आता है। चटनी फिर बहुत ही ज़्यादा रनी हो जाती है, पतली हो जाती है। तो इसमें ज़्यादा वक्त नहीं लगता है, आप ये प्रोसेस फुल फ्लेम पर इजीली कर सकते हैं। तो बस बीच बीच में चलाते रहें और देखिए कैसे धीरे धीरे इसका पानी सूख रहा है। और यदि ज़्यादा मोटे चंक्स आपको लग रहे हैं तो वो भी क्या होंगे, इस तरह सॉफ्ट होकर इजीली टूट जाएँगे। अब आप देख सकते हैं कि जो टमाटर की चटनी है बहुत ही अच्छे से पक चुकी है, अच्छा कलर भी आ गया है इसका और ये काफ़ी अच्छे से सूख भी गई है। इसमें जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो सूख चुका है। तो अब हम इसके लिए तड़का तैयार करेंगे, जो कि इसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तभी तो अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसके लिए मैंने एक तड़का पैन लिया है और इसमें डालेंगे एक चौथाई कप तेल। आप यहाँ पर सरसों के तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं यदि आपको पसंद हो। अब क्योंकि ये चटनी हम लंबे समय तक स्टोर करेंगे, इसलिए हमने तेल का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा किया है। अब जैसे ही तेल गर्म होता है, इसके अंदर एक छोटा चम्मच राई या सरसों डालेंगे और क्योंकि राई जब गर्म होती है, फूटती है तो बहुत ही उछलती है, इसके लिए हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं ताकि ये उछलेगी भी नहीं और अच्छे से ये तड़क भी जाएगी। जब राई अच्छे से फूट जाए तब इसके अंदर हम डालने वाले हैं लहसुन। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच ये बारीक कटा हुआ लहसुन लिया है। आप चाहें तो लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं या इस तरह एकदम बारीक काट कर लहसुन को लेंगे तो देखने में चटनी बहुत ही अच्छी लगेगी और बहुत ही अच्छा फ्लेवर भी इसका आएगा। यदि आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप एकदम बारीक कटी हुई अदरक का इस्तेमाल कर सकते हैं लहसुन की जगह, या अदरक और लहसुन दोनों का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। अब लहसुन को हमें थोड़ा सा अच्छा पका लेना है ताकि इसका एक अरोमेटिक फ्लेवर इस तेल के अंदर आ जाए। तो गैस का फ्लेम बीच में मैंने चालू कर दिया था, कुछ देर के लिए पकाया है और अब ये देखिए लहसुन अच्छे से पक चुका है, बहुत ज़्यादा ब्राउन भी इसे नहीं करना है। तब ये तड़का हम डाल लेते हैं इस टमाटर की चटनी में और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब ये तड़का डालने के बाद एक दो मिनट हम इसे और पकाएँगे ताकि ये चटनी अच्छे से घुल मिल जाए।
तो देखिए तड़का डालते ही कितनी अच्छी शाइन आ गई है चटनी में और साथ ही स्वाद अनुसार हम नमक भी डाल लेते हैं, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो कोई भी हमने इसमें ना ही लाल मिर्च पाउडर डाला है, ना ही कोई एडिशनल कलर डाला है, फिर भी चटनी बहुत ही सुंदर लग रही है देखने में, एकदम लाल लाल ये चटनी बनती है। अब दूसरी सबसे इम्पोर्टेंट टिप, इसके अंदर लाएँगे हम खटाई। तो खटाई के लिए हम यहाँ इस्तेमाल करने वाले हैं विनेगर, क्योंकि विनेगर से क्या होगा कि ये चटनी हम लंबे समय तक स्टोर भी कर पाएँगे और इसको अच्छी खटाई भी मिल जाएगी। तो जितनी आप चटपटी चटनी पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग इसमें विनेगर डाल दें और इसे भी मिक्स कर लेते हैं। विनेगर डालने के बाद चटनी को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, बस एक दो मिनट ही हम इसे पकाएंगे, क्योंकि विनेगर डालने के बाद जब चटनी को ज़्यादा देर तक पका लिया जाता है तो उसमें कड़वापन आ जाता है। तो ये चटनी हमारी तैयार है और अब इसे अच्छे से ठंडा करें और ठंडा करने के बाद किसी भी ग्लास के जार में आप इसे एक महीने तक इजीली स्टोर कर सकते हैं। और यकीन मानिए बहुत ही कम स्पाइसी होती है ये चटनी, बहुत ही इजीली बच्चे भी इसे खा पाते हैं और बहुत ही अच्छी लगती है ये। तो आप भी इस तरीके से ये लाजवाब चटनी ज़रूर बनाएं और कैसे बने मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज का ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा होगा। तो यदि आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। मेरी ऐसी और भी वीडियोस देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, तब तक हंसते रहिए, हंसाते रहिए।